मूवी की स्टार्टिंग बाथरूम सीन से होती है, जहां पर एक मैरिड कपल डेबी और पीट को इंटीमेट होते हुए दिखाया जाता है। वहां पर हम देखते हैं कि सडनली गुस्से में डेबी बाथरूम से बाहर आकर के पीट पर गुस्सा करती है, क्योंकि उसे पता चल जाता है कि उसने कोई ड्रग लिया है अपनी सेक्स पावर को बढ़ाने के लिए और इसीलिए वो आज इतना एनर्जेटिक है, जो कि डेबी को बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। उसे लगता है कि अब वो पीट को अट्रैक्टिव नहीं लगती है, इसीलिए उसे ये सब करने के लिए ये ड्रग्स लेनी पड़ती है। तो पीट उसे समझाता है उम्र के साथ साथ ये होना नेचुरल होता है, लेकिन डेवी का मानना है कि ये सब उसके फास्ट फूड और स्वीट की वजह से हो रहा है। वो उसे ये सब खाना बंद कर एक्सरसाइज और वर्कआउट पर फोकस करने का बोलती है। नेक्स्ट डे दिखाया जाता है पीट अपनी दोनों बेटियों को जगाता है। आज डेबी का बर्थडे है, सब साथ में बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं और डेबी 40 इयर्स की हो चुकी है, लेकिन वो आज भी अपने केक पर 38 इयर्स की कैंडल्स लगाती है, क्योंकि वो इतनी जल्दी बूढ़ी होना नहीं चाहती, इसीलिए वो अपनी उम्र भी कम ही बताती है। उसे बुढ़ापे से नफरत है। पीट भी 40 इयर्स होने वाला है और इसी वीक उसका भी बर्थडे आने को है। उनकी दो बेटी हैं, सैडी जो कि एक टीनेजर है, चार्लेट जो कि 8 साल की है। दोनों बहनों के बीच में अक्सर झगड़ा होता रहता है। उम्र की वजह से पीट और डेबी के बीच में भी छोटी छोटी बात पर नोकझोंक होती रहती है। इवन दोनों की चॉइसेस भी काफ़ी डिफरेंट है। डेबी अपनी एज को लेकर के बहुत ही ज़्यादा टेंशन में थी, इसीलिए वो वर्कआउट और अपनी फिटनेस पर बहुत ज़्यादा ध्यान देती है, क्योंकि उसे लगता है उसे देख करके शायद पीट वापस से पहले जैसा एक्साइटेड होने लगे। वर्कआउट करते समय उसके पार्टनर उसे समझाती है कि सेक्स की ज़रूरत क्या है, सेक्स की वजह से ही लोगों में सबसे ज़्यादा झगड़े होते हैं, तुम सेक्स करना बंद कर दो, सारे झगड़े खत्म, मुझे ही देख लो, जब से सेक्स करना बंद किया है I am happy. तो उसका ट्रेनर बोलता है तभी तुम्हारे फेस से पता चलता है तुम्हारा चेहरा भी सूज गया है। ट्रेनर उसे पूछता है मिस नहीं करती हो वो सब? तो वो लेडी बोलती है क्या पता शायद उस हिस्से की सारी फीलिंग्स ही मर चुकी हो, अगर मुझे वहाँ सांप भी काट ले तो भी पता नहीं चलेगा। वही पीट भी इसी टॉपिक पर अपने दोस्त से बात कर रहा था। वो चाहता है कि उसकी बीबी मर जाए और वो विडो हो जाए, पर शांति से पहले वो कोमा में जाए और फिर वो कभी वापस से होश में ना आए, क्योंकि विडो और डिवोर्सी पर लड़कियां ज़्यादा मरती है, ऐसा उसका मानना है। नेक्स्ट डे डेबी अपनी बुटीक पर जाती है, जहाँ उसकी जोडी और डेसी दो को वर्कर हैं। डेसी लोगों को अपनी अदाओं से कस्टमर को अट्रैक्ट करती है। डेबी देखती है उसकी सेल से बारह हज़ार डॉलर मिसिंग है, पर जोडी डेसी पर ब्लेम करती है, पर डेबी नहीं मानती क्योंकि लास्ट मंथ उसने नाइन थाउजेंड की सेल प्रॉफिट करके दी थी। पीट भी उसके साथ में बुटीक पर आया है और वो नोटिस करता है कि डेजी ने पेंटिंग नहीं पहनी है। ये बात डेबी को जाकर के बताता है तो वो उस पर गुस्सा करती है। वही पीट का अपना म्यूजिक रिकॉर्ड स्टोर है और वहाँ पर वो पुराने एल्बम सेल करता है, पर इन दिनों पीट का बिजनेस फाइनेंशियल स्ट्रगल कर रहा है। बिजनेस को वापस पटरी पर लाने के लिए वो ग्राहम पार्कर एंड ड्रमर को भी बुलाता है, जो कि काफ़ी ओल्ड है, लेकिन आज की जनरेशन इस सब में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं, जिसकी वजह से उसका ये प्लान भी कोई वर्क नहीं करता। इवन वो डेबी को भी पसंद नहीं आता। वो उसे समझाती है ये शौक नहीं, ये बिजनेस है। इस उनकी दोनों बेटियों को भी लेडी गागा का म्यूजिक ही पसंद है।
बिजनेस में लॉस की वजह से पीट टैक्स भी ऑन टाइम पे नहीं कर पाता और इसके चलते उसको घर सेल करना पड़ता है, पर वो ये सब डेबी को नहीं बताता। डेवी का मानना है कि वो फोर्टी के हो चुके हैं, अब उन्हें लाइफ को अच्छे से स्पेंड करना चाहिए और इस सब के लिए डेवी एक लिस्ट तैयार करती है। लाइक रोज़ वो एक्सरसाइज करेंगे, डेवी को सिगरेट छोड़नी होगी, पीट को फास्ट फूड और मिठाई भी छोड़नी होगी। रात को जब डेवी अपनी शॉप का सीसीटीवी चेक करती है तो देखती है डेसी जो कि उसी की शॉप में किसी कस्टमर के साथ में इंटीमेट हो रही होती है, जिसे देख करके डेवी को अच्छा लगता है, उसे काफ़ी इंजॉय करती है, लेकिन पीटर को ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आता। नेक्स्ट डे वो दोनों अपनी अपनी कमियों पर वर्कआउट करना शुरू कर देते हैं। डेजी अपने सभी सीक्रेट्स को तोड़ करके फेंकती है, पीट भी सभी स्वीट्स फेंकने जाता है, लेकिन वो लास्ट कप केक को खा ही लेता है। एक दिन डेबी को सिगरेट की तलब लगती है और वो पीट को ब्लोजअप दे रही होती है, तभी उनकी बेटियां उनके डोर को नॉक कर करके उनको परेशान कर देती है और वो दोनों ही उन पर गुस्सा करने लगते हैं। नेक्स्ट डे पीट अपने फादर से मिलने जाता है। हम देखते हैं कि पीट के फादर को तीनों बच्चे हैं और वो अपने फादर को साफ मना करता है कि वो उनको अब पैसे और नहीं दे सकता। उसके फादर उसे इमोशनली ब्लैकमेल करना स्टार्ट कर देते हैं। वही डेबी भी अपने फादर से मिलने जाती है, जिसने सालों पहले डेबी की मॉम को छोड़ दिया था।
और किसी और से शादी कर ली और आज वो दोनों सात सालों बाद मिली हैं। डेबी अपने फादर को बोलती है हमको मिलते रहना चाहिए, पर उसके फादर बिना कुछ बोले वॉशरूम चले जाते हैं। डेब अपनी फैमिली के साथ में लंच के दौरान बोलती है कि उनको अपने घर के खर्चे कम करने हैं, जिसमें घर का वाईफाई निकाला जाएगा और कंप्यूटर भी सिर्फ तीस मिनट चलेगा। पर सेडी इस पर गुस्सा करती है तो पीट उसे समझाता है तुम सारा दिन कंप्यूटर पर लगी रहती हो, तुमको घर से बाहर निकलना चाहिए, तुमको चार्लेट या फिर अपने दोस्तों के साथ में टाइम स्पेंड करना चाहिए। सेडी वहाँ से गुस्से में उठ करके चली जाती है।
अब पीट और डेबी दोनों इरिटेट हो चुके थे और इसकी वजह से वो वीकेंड के लिए रिसोर्ट चले जाते हैं, क्योंकि वो अपनी स्ट्रेस भरी लाइफ से एक ब्रेक लेना चाहते थे। दोनों बहुत खुश थे, दोनों काफ़ी इंजॉय भी करते हैं। पीट अपने साथ में कुछ कुकीज़ लेकर के आया था जिसमें भांग मिली थी। डेबी बहुत खुश हो जाती है, दोनों मिलकर के उन कुकीज़ को खाते हैं और उन कुकीज़ ने अपना काम करना शुरू कर दिया था। उस दौरान दोनों बहुत खुश थे, दोनों एक गुड टाइम स्पेंड करते हैं और नेक्स्ट डे वापस अपनी उसी लाइफ में लौट जाते हैं। और जब वो अपने शॉप पर जाती है तो करके डेबी को भी उस पर डाउट होता है और उसके कपड़े जो उसने पहने हैं वो उसी की शॉप के हैं। अब डेबी डेसी से उसकी कार और कपड़ों के बारे में पूछताछ करती है तो डेसी बताती है नई कार वो अफोर्ड नहीं कर सकती तो पुरानी ही सही, और कपड़े उसने खुद से बनाए हैं, ये उसने खुद के डिज़ाइन किए हैं घर पर। अब डेबी उसे वो कपड़े चेंज करने का बोलती है, वो उनकी तारीफ करते हुए, और जब डेसी कपड़े चेंज करती है तो वो उसकी बॉडी को ऑब्जर्व करती है जो कि काफ़ी यंग है और इस जगह उसे उसकी ब्रेस्ट भी आर्टिफिशियल लगती है।
वो उन्हें टच करके भी देखती है और उसकी कंपैरिजन अपने मैट्रेस से करते हुए बोलती है मेरी बच्चियों ने तो मेरा जूस ही निकाल दिया है, बिना बाय बोले ही चले गए। जिस पर डेसी बोलती है जब मैं फोर्टी की होंगी तो मेरे दोनों जले नान की तरह हो जाएंगे।
वहीं पीट अपने घर की सेल को लेकर के परेशान है। उसी दिन सेडी की दोस्त विंडी उसके घर आई हुई है, साथ ही पीट के फादर भी। सेडी अपनी मॉम से सिस्टम यूज करने का पूछती है पर डेवी साफ मना कर देती है। इस पर दोनों के बीच में आर्ग्यूमेंट होता है। डेवी उसका हाथ इलेक्ट्रॉनिक।
गैजेट उससे ले लेती है।
सेडी वहां से गुस्से में कुछ भी बोल करके चली जाती है। पीट के फादर बोलते हैं बिल्कुल अपनी मम्मी पर गई है। रात को डेबी पीट मिलकर के अपनी बेटी का फेसबुक पेज चेक करते हैं तो वो देखते हैं कि उसका क्लासमेट जोसेफ उसकी फ़ोटोज़ पर नेगेटिव कमेंट करता है। उसी समय पीट को उसके स्टोर से कॉल आता है कि उसका एल्बम और कम सेल हुआ है, अब उसका बिजनेस पहले से भी और ज़्यादा लॉस में चला गया है। लेकिन पीट ये सब डेबी को नहीं बताता, पर डेबी को उसके सीए से ये बात पता चल जाती है कि पीट का बिजनेस और लॉस में जा रहा है। अब पीट अभी भी अपने फादर को पैसे देता है, साथ ही उसने अपने घर की ईएमआई के साथ साथ में स्टोर का भी रेंट पे नहीं किया है। वहीं पीट स्टोर जाकर के रोनी पर गुस्सा करता है। रोनी बोलता है मुझसे जितना बना किया और तुम मुझे खड़े मुर्दों को ढोने का बोलते हो, और जब रिस्क लिया है तो झेलो, कुत्तों की तरह मत भागो। दोनों के बीच में आर्ग्यूमेंट होने लगता है। वहीं डेबी डॉक्टर के पास जाती है और उसे पता चलता है कि वो प्रेग्नेंट है, तीसरे बच्चे की माँ बनने वाली है, लेकिन वो इस एज में माँ बनना नहीं चाहती थी और अब उसे समझ नहीं आता कि वो ये बात पीट को कैसे बताए कि नेक्स्ट डे डेबी पीट को लेकर के सेडी के स्कूल जाती
और उससे बातों बातों में पूछती है क्या तुमको इससे ज़्यादा बच्चे चाहिए थे, जिस पर
जिस पर पीट बोलता है नेवर, एक बढ़िया, दो बहुत बढ़िया, लेकिन तीसरा करना बेवकूफ़ी होगी। वहीं स्कूल में डेवी को जोसेफ नजर आता है जिसे उन्होंने सेडी की फेसबुक पेज पर देखा था। जोसेफ को वो बहुत डांटती है, जोसेफ रोने लगता है तो डेबी उसे सॉरी बोलती है कि उसका दिमाग ठिकाने नहीं है, वो बहुत कंफ्यूज है, परेशान है। जिस पर जोसेफ बोलता है कोई नहीं, मम्मी भी मेनोपोज से गुजर रही है, क्या आपको भी मेनोपोज हुआ है? इस बात पर डेवी ये बोल करके चली जाती है कि अगले 20 साल तक उसे ये प्रॉब्लम नहीं होने वाली और अभी वो प्रेग्नेंट है। रात को डेवी डेजी को लेकर के शॉप की चोरी के बारे में पूछताछ करने के लिए एक बार में पहुंचती है, जहां पर वो एक ग्रुप के साथ भी काफ़ी इंजॉय करती है। डेवी को एक बंदा अप्रोच करता है, वो उसे अपने साथ होटल चलकर इंटीमेट होने का बोलता है और उसकी बहुत तारीफें करता है। पर डेबी उसे सब बताती है कि वो मैरिड है, दो बच्चों की माँ है और तीसरा आने वाला है। वहीं पीट परेशान है, उसकी सेल लास्ट मंथ से भी हाफ हुई है। वहीं डेबी डेसी से मिसिंग पैसों के बारे में पूछती है तो डेसी बोलती है उसने पैसे नहीं लिए, वो एक प्रोफेशनल एस्कॉर्ट है जिसके लिए वो साल में 25 से 30 बार ये काम करती है और अच्छा खासा पैसा कमाती है, जिसकी वजह से वो एक अच्छा खासे अपार्टमेंट अफोर्ड करती है और ये गाड़ी, और बताती है कि वो डेफिनेटली जोड़ी नहीं चुराई है क्योंकि वो ड्रग्स लेती है।
अब डेबी डेसी से अपनी प्रेगनेंसी को लेकर के बातें करती है कि उसे समझ नहीं आ रहा कि वो ये बात पीट को कैसे बताए, जिस पर डेसी उसे एडवाइस देती है कि घर जाकर के सर को प्लेजर देते हुए बताइएगा, सर खुशी से उछल जाएंगे। अब घर पर डेबी पीट के पास में इसी इंटेंशन से आती है, अपने टॉप को ओपन करके हाफ नेकेड, पर पीट ऑलरेडी अपने बिजनेस को लॉस की वजह से डिस्टर्ब था, पर डेबी को लगता है कि पीट अब उसमें इंटरेस्टेड नहीं है
और दोनों के बीच में झगड़ा स्टार्ट हो जाता है और उनका झगड़ा काफ़ी हद तक बढ़ जाता है और दोनों एक दूसरे पर ब्लेम करते हैं, कमियां निकालने लगते हैं, दोनों आपस में बातें करना भी बंद कर देते हैं। नेक्स्ट डे पीट बच्चों को छोड़ने स्कूल जाता है, जहां कैथरीन जोसेफ की मदर उसे समझाती है कि डेबी को किसी अच्छे डॉक्टर को दिखाओ। ये सुनकर के पीट को अच्छा नहीं लगता और अब वो कैथरीन को बहुत कुछ गलत गलत बोलने लगता है कि तुम्हारे बेटे को और तुमको खुजली है। कैथरीन पीट की बातों को बर्दाश्त नहीं कर पाती और वो उस पर इल्ज़ाम लगाती है कि उसने उसकी ब्रेस्ट को टच किया। वहीं डेबी जोटी को बोलती है कि उसने उसके पैसे क्यों चुराए। जोटी भी एक्सेप्ट करती है क्योंकि अभी भी वो नशे में थी। डेबी उसे जॉब से निकाल देती है। तभी उसे मैसेज आता है और वो बच्चों के स्कूल पहुंचती है, जहां पर पीट, कैथरीन और जोसेफ ऑलरेडी मौजूद थे। घर पर सिटी को जब ये पता चलता है कि उसके पेरेंट्स उसके सोशल अकाउंट चेक करते हैं तो वो उनको बहुत सुनाती है। नेक्स्ट डे पीट की बर्थडे पार्टी में सब लोग शामिल होते हैं, इवन दोनों के फादर भी आते हैं। लंच के समय पीट का फादर डेवी के फादर को बोलता है कि सात साल से डेवी से वो क्यों नहीं मिला और उसके पास में किसी चीज़ की कमी नहीं, अच्छा खासा पैसा है, तो वो उनकी मदद क्यों नहीं करता। ये सुनकर के डेवी को गुस्सा आता है और वो पीट के फादर को बोलती है हमारी हेल्प ऐसे भी हो सकती है कि अगर आप अपने बेटे से पैसे मांगना बंद कर दें। उस दौरान पीट के फादर और डेबी के बीच में काफ़ी आर्ग्यूमेंट होता है और पीट भी डेबी के फादर को बहुत कुछ बोल देता है। इस पर डेबी को बहुत गुस्सा आता है और वो पीट और उसके फादर दोनों को बहुत बुरा भला सुनाती है। इस सबसे अपसेट होकर के डेबी साइड में जाकर के सिगरेट पीती है और सेडी उसे देख लेती है और उस दौरान बात पूरी फैमिली को पता चल जाती है कि वो सिगरेट पीती है। तो डेबी की दोस्त बोलती है तुमको प्रेगनेंसी में सिगरेट नहीं पीनी चाहिए। अब ये बात भी सबको पता चल जाती है। पीट के पेरेंट्स को बहुत खुशी होती है, लेकिन उससे कहीं ज़्यादा गुस्सा पीट को आता है। तभी डेबी के फादर उसे केयरफुल रहने का बोलते हैं क्योंकि वो फोर्टी क्रॉस कर चुकी है। पर डेबी उन पर और ज़्यादा गुस्सा करती है और पूछती है कि वो उसे छोड़ करके क्यों चले गए, अगर वो ऐसा नहीं करते तो उसकी आज लाइफ कुछ और होती। ओलिवर बोलता है माना मेरे पास पैसे हैं पर उसकी लाइफ भी खालीपन से भरी हुई है, जिसे ना जाने कितनी बार मैंने तुमसे बांटना चाहा। उसका बेटा तेरह साल का है जो कि चर्सी हो गया है, बीवी दवाइयों पर चल रही है और इसलिए अपना खालीपन भरने के लिए मैं पीट की बर्थडे पार्टी में आया। उसी दौरान पीट भी गुस्से में साइकिल लेकर के वहां से निकल जाता है और बहुत ज़्यादा रशली ड्राइव करता है। वहीं ओलिवर डेवी के बच्चों के साथ में खुश था। डेवी पीट के फादर को लेकर के पीट को ढूंढने निकलती है। वहीं पीट किसी कार के गेट से टकरा करके गिर जाता है। वो बंदा पीट को पंच मारता है। तभी डेवी और पीट के फादर वहां आ जाते हैं, वो उसे हॉस्पिटलाइज कराते हैं। वेटिंग एरिया में पीट के फादर और डेबी अपने बीच के गिले शिकवे दूर करते हैं। पीट के फादर का कहना है कि तुम बहुत अच्छी हो, जिसकी वजह से उसकी फैमिली बनी हुई है और चल रही है।
अब डेबी पीट से मिलने अंदर जाती है और उसे सॉरी बोलती है, जिस पर पीट बोलता है उसे बहुत प्यार है उससे, अपने बच्चों से, आने वाले बच्चे से। उसे सिर्फ इस बात का गुस्सा था कि उसने प्रेगनेंसी की बात उसे क्यों नहीं बताई। और बोलता है कि हम अपनी फाइनेंशियल कंडीशन भी ठीक कर लेंगे, बड़ा घर बेच करके हम छोटा घर ले लेंगे। इस जगह दोनों एक दूसरे को किस करते हैं और जल्द ही दोनों के बीच में सब कुछ ठीक हो जाता है और मूवी की हैप्पी एंडिंग हो जाती है।